तो आज हम इस एक video में जानेंगे तीन खास निशान के बारे में। सबसे पहले है M sign, उसके बाद है N sign और फिर आता है A sign. अब यहाँ पे इन तीनों ही निशानों के पीछे के अलग अलग रहस्य हैं और ये आपके जीवन पे बड़ा प्रभाव डालते हैं। इसमें से एक निशान आपके जीवन पे नेगेटिव प्रभाव डालेगा, दूसरा आपके जीवन में पॉजिटिव प्रभाव डालेगा और तीसरा आपके जीवन में धन लाभ बनाएगा। आइए जानते हैं कौन से निशान का क्या मतलब है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो सबसे पहले हम जानेंगे M sign के बारे में। M sign जब भी आप अपने हाथ में देखें, एक बात का ध्यान जरूर रखें कि अगर आप अपने हाथ में लेफ्ट हैंड से काम करते हैं तो राइट हैंड में देखें और राइट हैंड से काम करते हैं तो अपने लेफ्ट हैंड में देखें। अपना हमेशा उल्टा हाथ देखना है जब M sign देखना है, ठीक है। यहाँ पे हम प्रॉपर शेप की अगर एक, एक बारी झलक देखें तो यहाँ पे जो है दोस्तों इस तरीके से आपकी लाइफ लाइन ऐड होनी चाहिए, आपकी हार्ट लाइन मतलब इस तरीके से ऐड होनी चाहिए और माइंड लाइन, इसी के साथ छोटी सी bhagya rekha. अब यहाँ पे एक फैक्ट है कि यहाँ पे अगर इस तरीके से रेखा मिल गई, मान के चलिए यहाँ से एक रेखा निकलती है लाइफ लाइन से और मस्तिष्क रेखा तक चली जाए, तो यहाँ पे ये M sign नहीं माना जाएगा, या कोई और रेखा इसमें इस तरीके से प्रवेश कर जाए तो भी नहीं माना जाएगा। तो निशान कंप्लीट विजिबल होना जरूरी है। अब आपके हाथ में M sign बन रहा है, कंप्लीट बन रहा है इस तरीके से, तो बढ़िया है। अब यहाँ पे इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है और एक नेगेटिव पॉइंट है। बड़ा ही खतरनाक साइन है दोस्तों, जहां पर ये आपको फायदा देगा वहीं पे नुकसान भी होते हैं। क्या-क्या होते हैं आइए विस्तार से जान लेते हैं। तो सबसे पहले ये आपके जीवन में दोस्तों मनी के related योग बनाएगा, कहने का मतलब धन लाभ का योग बनाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों कब बनेगा योग, ये आपके जीवन में जब मतलब मान के चलिए अगर आपको मन चाही इच्छा पूरी करनी है, गाड़ी, प्रॉपर्टी या फिर जो भी आपकी इच्छा है, तो वो 30 साल की उम्र के बाद पूरा होगा। कहने का मतलब आपको वेट करना पड़ेगा, 30 साल की उम्र के बाद कहीं जाकर आप अपना मन चाहा योग बना पाएंगे। उससे पहले आपको अपना करियर एस्टेब्लिश करना है, करियर में अपने कदम जमाने हैं। अगर आपका करियर ही पक्का नहीं होगा तो ये निशान आपको फायदा नहीं दे पाएगा। इस बात को ध्यान में जरूर रखिएगा, वरना दोस्तों आगे चलकर हो सकता है कि आप अपने करियर को इस तरीके से ही टालते रहें। कई बार ऐसा होता है। अब यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट की मैं बात जरूर करूंगा क्योंकि ये सबसे ज्यादा जरूरी है इस साइन का related, क्योंकि यहाँ पे ये अपना करियर एस्टेब्लिश नहीं कर पाते हैं, बार-बार अपने कार्य को चेंज करते रहते हैं। और देखने को मिलता है कि इनका नेचर ऐसा होता है कि गुस्से वाला नेचर होता है, जल्द ही गुस्सा आ जाता है, शॉर्ट टेम्पर वाला नेचर देखने को मिलता है, जल्द ही चिढ़ जाते हैं किसी ना किसी बात से, छोटी-छोटी बातों को लेके गुस्सा हो जाते हैं।
अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है।
और ये भी देखने को मिलता है कि इनका स्वभाव ऐसा है कि ये किसी के नीचे कार्य नहीं कर सकते हैं। हो सकता है शुरुआती समय में इनको जॉब करनी पड़ जाए किसी मजबूरी के कारण, खर्चे चलाने के कारण, पर ये उस कार्य को करते ही नहीं है लंबे समय के लिए। जॉब को बड़ी ही जल्दी छोड़ देंगे क्योंकि किसी का ऑर्डर ये सहन नहीं कर सकते हैं, किसी के नीचे कार्य नहीं कर सकते हैं। जॉब को जल्द ही छोड़ देते हैं और फिर कोई और नया कार्य पकड़ते हैं तो उसमें भी मन नहीं लगता है, इनका मन नहीं टिकता है, सीधी सी बात है। और अगर ये कोई कार्य करने की सोच रहे हैं तो कंफ्यूज बहुत हो जाता है, मतलब बहुत ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है, क्या करें क्या ना करें, किसकी ओर कदम बढ़ाएं, कौन सा रास्ता चुने, तो बहुत ज्यादा यहाँ पे एक हमें उलझन नजर आती है। तो क्या आपके साथ भी ऐसा है? कमेंट में जरूर बता देना। अब यहाँ पे देखिए, अगर M sign बना हुआ है तो सिर्फ ये करियर के रिलेटेड ही नहीं, इनके पर्सनल लाइफ में भी इंपैक्ट डालता है, क्योंकि दिखने में आकर्षक होते हैं, लोग इनकी ओर खींचे चले जाते हैं, पर इनके स्वभाव के कारण ये दोस्त ज्यादा नहीं बना पाते हैं। गिनती के ही दोस्त होते हैं, बहुत कम दोस्त देखने को इनके मिलते हैं। मतलब कि मित्र कम होंगे पर अच्छे होंगे, पर ज्यादातर ये ही मतलब गुस्सा करते हैं, वो इनको कंट्रोल में लाते हैं, तो इस तरीके की भी पॉसिबिलिटी बनती है। और इनकी यहीं तक ही बात नहीं रुकती है दोस्तों, कहीं ना कहीं ये अपने लव लाइफ में भी मार खा जाते हैं,
तो साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
क्योंकि अपने दिल की बात ये खुल के कह नहीं पाते हैं, और अगर मान के चलिए कह भी दी है तो इनके स्वभाव के कारण पार्टनर इनके पास टिकता नहीं है, इनका रिलेशनशिप लंबे समय के लिए चल नहीं पाता है। पहला रिलेशनशिप तो कई बार देखने को मिलता है कि टूट ही जाता है, और दूसरा या तीसरा वहां पे पॉसिबिलिटी बन सकती है कि अगर ये पोटेंशियल रखते हैं तो दूसरा या तीसरा रिलेशनशिप हो भी सकता है। पर दोस्तों देखने को मिलता है कि रिलेशनशिप यहाँ पे कमजोर रहता है, इनके स्वभाव के कारण, इनके नेचर के कारण पार्टनर इनके पास टिकता नहीं है, और यहाँ पे लव मैरिज के कम और अरेंज मैरिज के चांसेस ज्यादा नजर आते हैं। ठीक है, अब आते हैं दोस्तों दूसरे साइन पे, और ये है N sign. अब यहाँ पे दोस्तों N sign को जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि यहाँ पे ये साइन आपके जीवन में एक पॉजिटिव साइन लाएगा और एक नेगेटिव साइन लाएगा। कैसे, आइए जानते हैं। सबसे ज्यादा यहाँ पे देखना है अपनी माइंड लाइन, हार्ट लाइन। अब हार्ट लाइन से एक रेखा निकलेगी, अगर ये माइंड लाइन तक गई है तो है पॉजिटिव पॉइंट, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अब अगर ये निकल के चली जाए आपके मंगल पर्वत तक या फिर आपकी लाइफ लाइन को क्रॉस कर जाए तो दोस्तों यहाँ पे बन जाएगा नेगेटिव पॉइंट। वो कैसे, या आइए जानते हैं पूरे विस्तार से। ठीक है, यहाँ पे देखिए इस तरीके से अगर मान के चलिए कि ये जो आपकी हार्ट लाइन है, जब ये दो मुखी होती है तो ये आपके जीवन में डबल अपॉर्चुनिटी बनाती है करियर में। जी हाँ, आप एक से ज्यादा करियर चूज कर सकते हैं, मतलब जॉब के साथ साइड बिजनेस कर सकते हैं, या फिर एक से ज्यादा इनकम के सोर्स आपके जीवन में हो सकते हैं। और ये भी देखने को मिलता है कि अगर आप लव मैरिज की इच्छा रखे हुए हैं, मतलब आपका कोई पार्टनर है, आप किसी को दिल से चाहते हैं, प्यार करते हैं, तो वहां पे लव मैरिज के योग बन सकते हैं। पर एक बात को ध्यान में रखिएगा कि आ, मतलब यहाँ पे ये तब तक पॉसिबल है जब तक ये रेखा आपकी मतलब ये माइंड लाइन तक गई है। कई बार माइंड लाइन से पहले भी रुक सकती है और माइंड लाइन यहाँ पे हो सकती है, तो ये ऐसी पॉसिबिलिटी भी बनेगी। और जब N sign बनता है तो दोस्तों यहाँ पे एक पॉसिबिलिटी बड़ी ही अच्छी देखने को मिलती है कि अगर ये N sign बन जाए, ठीक है, ये वाला। अब यहाँ पे एक पॉजिटिव पॉजिटिव पॉइंट ये है कि आपको पार्टनर ऐसा मिलेगा, आपको सपोर्ट करने वाला पार्टनर मिलेगा। कहने का मतलब आगे चलकर यहाँ पे जो है सपोर्ट करने वाला ऐसा पार्टनर मिलेगा। शादी के बाद अगर आपको कोई कार्य करना है, जॉब करनी है, बिजनेस करना है, पार्टनर की तरफ से पूरा सपोर्ट देखने को मिल सकता है। और यह भी पॉसिबिलिटी बनती है कि कई बार आपकी लव मैरिज का जब योग बनता है तो जहां पर आप कार्य कर रहे हैं तो सेम फील्ड में जो आप कार्य कर रहे हैं आपका पार्टनर भी कर रहा होगा, और हो सकता है कि वहां पे रिलेशनशिप शुरू हो और आगे चलकर लव मैरिज का योग बन जाए। और कई बार होता है कि शादी होने के बाद यहाँ पे जो है सेम कार्य करते हैं दोनों पति पत्नी मिलके। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो यहाँ पे आपके साथ पार्टनर साथ देगा। पर नेगेटिव पॉइंट जैसे कि आपको बता रहे थे कि N sign तब तक अच्छा है जब तक यहाँ तक मतलब रेखा माइंड लाइन तक गई है। इसके बाद अगर ये आगे चली जाए, कहने का मतलब ये रेखा आपके मंगल पर्वत में प्रवेश कर जाए तो मंगल के रिलेटेड दोष नजर आएंगे और कई बार आपके करियर और मैरिज दोनों में ही दिक्कतें खड़ी हो सकती हैं। कहने का मतलब करियर जो है शुरू नहीं हो पाता है, या फिर बार बार कोशिश करने के बाद भी अगर आप अटेम्प्ट दे रहे हैं नौकरी के लिए या फिर अपने बिजनेस को खड़ा करना चाह रहे हैं, अगर आप बिजनेस खड़ा खड़ा करना चाहते हैं तो वहां पे पैसे के रिलेटेड दिक्कत आएगी, या फिर कई बार आपको आ, मतलब जो सोर्सेस चाहिए वो नहीं मिल पाते हैं। और अगर आप जॉब की कोशिश कर रहे हैं तो वहां पर बार बार अटेम्प्ट देने के बाद भी मौका नहीं मिल पाता है और आपका कार्य डिले होता ही चला जाता है, ठीक है।
यही नहीं, अभी और सुनिए।
और अगर मैरिज की बात करें तो शादी में भी यहाँ पे देखने को मिलता है कि शादी के लिए रिश्ता आता है पर बात पक्की नहीं हो पाती है, बार बार कोशिश करने के बाद भी दिक्कतें खड़ी होती ही रहती हैं, तो इस तरीके की दिक्कतें आती रहती हैं। तो आइए बढ़ते हैं अगले साइन की ओर, और ये है आपका A sign. जी हाँ दोस्तों, A sign एक ऐसा साइन जो कि आपके जीवन में एक ऐसा योग बनाएगा ना जिसमें आपका भाग्यशाली योग बनेगा और इसी के साथ आपकी सोई हुई किस्मत जाग उठेगी। कैसे, आइए जानते हैं। पर उससे जानने से पहले आपको बता दें कि अगर आप चाहते हैं हमसे पर्सनली बात करके अपनी समस्या का समाधान, तो अपने हाथ की फोटो सेंड कीजिए हमारे Instagram अकाउंट पे, लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। जो भी पूछना चाहते हैं वहां पे आप पूछ सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे A sign बनाने के लिए हमें चाहिए होती है सबसे पहले अपनी लाइफ लाइन, इसके बाद आती है आपकी माइंड लाइन, फिर आती है आपकी फेट लाइन जिसे bhagya rekha भी कहा जाता है। और अगर ये शनि पर्वत तक चली जाए तो तो और भी अच्छा है, सोने पे सुहागा हो जाता है। पर एक बात का ध्यान रखिएगा कि ये जो फेट लाइन है ये चंद्र पर्वत से नहीं केतु पर्वत से आनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे होता है आपका केतु पर्वत जो आपकी लाइफ लाइन के आसपास होता है। अब यहाँ से रेखा जब शुरू होगी तो ये बनाएगी A sign. जी हाँ, ए की आकृति यहाँ पे तब ही नजर आती है। तो अगर नजर आ जाती है तो आपको बता दें कि सबसे पहले तो ये आपको बिजनेस अगर आप करते हैं ना, खुद के कार्य में ज्यादा फायदा देगी, ठीक है, क्योंकि जब फेट लाइन आपके चंद्र पर्व से निकल के आती है तब आपको नौकरी में या फिर अगर आप यात्राएं करते हैं, चाहे विदेश यात्रा है तो उसमें मौका मिलेगा अगर आप चंद्र पर्व से bhagya rekha को देखते हैं। पर अगर ये केतु पर्व से निकल के आती है तो ये बिजनेस वालों को ज्यादा फायदा देगी और बिजनेस शुरू करने के पांच से सात साल के अंदर ही आपको बड़ा मौका मिल सकता है सफलता पाने का, सक्सेस पाने का अपने बिजनेस में। और इसी के साथ यहाँ पे इतना ही नहीं दोस्तों, आपके जीवन में बड़ा धन लाभ भी हो सकता है। तो अब आपके हाथ में कौन सा साइन बना हुआ है, A sign, N sign या फिर M sign? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इस video के related मन में कोई डाउट या सवाल रह गया हो तो वो भी आप पूछ सकते हैं। पर एक जरूरी बात जो आपको हमेशा याद रखनी है कि Palmistry हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं होती है, मानने वाले मानते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही आगे कदम बढ़ाते हैं। बट अगर आपको में विश्वास नहीं है तो आप अपना विचार हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट video में। नमस्कार।